कि हेलो विडियो का टाइटल देखके आप लोग समझी कि यह होंगे कि आज का बीशाय का जो मुद्दा है वो क्या है तो दोस्तों यह इस पर्टिकुलर बीशाय के ऊपर लेशन देने के लिए मैं एक छोटा सा इंसिडेंट शेयर करना चाहता हूं आज सुभे मुझे एक मेरे राइटर भाई बोल सकते हैं उनसे मुलाकात हुआ तक ही सो उन्होंने मुझे एक सजिस्ट किया उन्होंने बोला कि आप मोटिवेशनल वीडियो बनाड़े हो बहुत अच्छा लग रहा है कि बहुत सिखने को मिलना है मैं बोला थैंक्यू तो उन गलत वह में जा रहा है क्योंकि आप सोते हुए अगर मोटिवेशनल वीडियो बनाते हो तो कैसे लग रहा है तो मैंने सोचा कि यह तो सही बात बोले है कि सोते हुए तो बनाना नहीं चाहिए क्या होता है कि आप एकड़ मतलब ऐसे ऐसे आप मोटिवेट करना चाहए हो और आप जब सुए हुए हो इट सीम्स लाइक आप डियक्टिवेड़ हो सम्हाओ तो मैंने मनी मन में सोच लिया कि ठीक है तो इसको थोड़ा चेंज कर सकते हैं लेकिन उसके बाद जो उन्होंने एक लाइन लिखा उसमें थोड़ा सा मेरा नजर जो है चेंज होगे नजरिया तो उन्होंने उसके बाद लिखा कि आपने नहीं देखा असंदी महश्वरी या फिर विवेक जो जैसे वीडियो मनाते कैसे एक्टिवली मनाते हैं तो उस क्या कर रहा है वह देखके अगर मैं उसको नकल करने की कोशिश करूं तो मेरा जो खुद का यूनिक में से खो जाएगा तो आज का जो वीडियो है उसका में टॉपिक ही वह है कि आप सब की सुनो लेकिन करो वही जो आपका दिल बोलता है इसलिए क्योंकि इस दुनिया में में हर एक इंसान यूनिक होता है अप आनुसरन कर सकते हो किसी को मतलब आप किसी के दिये हूए रहों पे चल सकते हो लेकिन आप उनको नहीं कर सकते है तो जो मैं बोल हुझा हदा कि तो आप जो सोचते हो उसमें अगर आपको लगता है कि हाँ आप सही हो चाहे कितना भी लोग बूले आप उस रहों पे चलते रहो जो लोग आपको टोकते हैं वही एक दिन आपके रहों पे शमील होगा आपके साथ चलने के लिए तो वीडियो को ज्यादा बढ़ा नहीं करू अजो पर और यहां और उसमेरा नहीं होता है तो, लेकिन हमेशे याद रखो दोस्तों के सुनो सबगतां कि डिल की ईन लोग वहीार नहीं करो क्योंकि आप दिल की करो पके जाव तो बहुत जायता हम साथ। इतना तकि मैं बताना चाहूंगा किसी को नकल मत करो अपने खुद की उनिकनेस बजा रखो और अगर आपके बातों पे दम है तो आप सोये हुए बोलो या फिर आप जागे हुए खोलो स्टेज पे बोलो या फिर बातरूम में बोलो बैठ के वो कोई फड़क नहीं पढ़ता आपके शवद में जोश होना चाहिए आपके शवद में दम होना चाहिए तर था था कि सो मच एवर्व लव यू अल